नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। भारत और न्यूजीलैंड के बीच दूसरा टेस्ट मैच खेला जा रहा है और ये टेस्ट मैच मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में खेला जा रहा है। ऐसे में दूसरे टेस्ट मैच का आज तीसरा दिन रहा। बता दें कि आज तीसरे मैच के दौरान मैदान में कुछ ऐसा हुआ जो कि बेहद हैरान करने वाला था और इस वजह से मैच को बीच में ही रोक दिया गया। बता दें कि आज के मैच के दौरान भारत बेहद मजबूत स्थिति में बना हुआ था और भारत ने न्यूजीलैंड को कुल 540 रनों का लक्ष्य दे रखा था, लेकिन मैच को सत्र के पहले ही रोक दिया गया। ऐसे में क्या कुछ हुआ है आज मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में, कैसी स्थिति उत्पन्न हो गई कि सत्र से पहले ही मैच को रोक दिया गया, ये इसकी पूरी अपडेट आपको देते हैं। बता दें कि भारत और न्यूजीलैंड के बीच मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में खेले जा रहे दूसरे टेस्ट मैच का आज तीसरा दिन रहा। भारतीय टीम इस समय काफी मजबूत स्थिति में है। भारत ने न्यूजीलैंड के सामने 540 रनों का लक्ष्य रखा है। दिन के दूसरे सत्र में भारत ने अपनी पारी घोषित कर कीवी टीम को यह लक्ष्य दिया था। दूसरे सत्र का खेल चल रहा था और न्यूजीलैंड की टीम बल्लेबाजी कर रही थी। उसके स्कोरबोर्ड पर एक विकेट खोकर तेरह रन बना लिए थे, लेकिन तभी कुछ ऐसा हो गया कि मैच रोकना पड़ा और फिर समय से पहले चाय काल का ऐलान कर दिया गया। दरअसल मैच जारी था और कीवी टीम का पारी का चौथा ओवर खत्म हो चुका था, तभी स्पाइडर कैमरे के कारण मैच को रोक दिया गया। बता दें कि स्पाइडर कैम मैदान के चारों तरफ घूमकर मैच की शूटिंग करता है। शूटिंग करते हुए कैमरा अचानक से रुक गया। कैमरा काफी नीचे की तरफ था और रुक गया था। कैमरा वापस नहीं जा रहा था, इस कारण मैच होने में परेशानी आ रही थी। इसी के चलते मैच को रोक दिया गया और समय से पहले दूसरे सत्र के खत्म होने का ऐलान करते हुए चाय काल की घोषणा कर दी गई। कैमरे के मुद्दे को फिर सुलझा लिया गया और फिर तीसरे सत्र की शुरुआत की गई। बता दें कि इस मैच में अभी तक भारत का पलड़ा भारी है। भारत में पहली पारी में 325 रन बनाए थे। एजाज पटेल ने इस पारी में भारत के सभी 10 बल्लेबाजों को आउट करते हुए इतिहास भी रचा, लेकिन कीवी टीम के बल्लेबाज कुछ कमाल नहीं कर सके। कीवी टीम पहली पारी में बासठ रनों पर ऑल आउट हो गई, जो भारत में टेस्ट में किसी भी टीम का सबसे कम स्कोर है। इसके बाद भारत ने फॉलो ऑन नहीं दिया और खुद बल्लेबाजी करने आ गई। भारत ने दूसरे दिन का अंत बिना किसी नुकसान से उनहत्तर रन के साथ किया था। इसके बाद भारत ने तीसरे दिन अपनी पारी को आगे बढ़ाया। भारत ने तेजी से रन बनाने की रणनीति अख्तियार की। विराट कोहली ने सात विकेट खोकर दो छिहत्तर रनों पर पारी घोषित कर दी। बता दें कि भारत की तरफ से मयंक अग्रवाल ने बासठ रनों की पारी खेली। उन्होंने 108 गेंदों का सामना कर चार चौके और एक छक्का मारा। चेतेश्वर पुजारा और शुभमन गिल ने सैंतालीस सैंतालीस रन बनाए। कप्तान विराट कोहली ने 36 रन बनाए। अक्षर पटेल ने नाबाद 41 रनों की पारी खेली। उन्होंने ये रन ताबड़तोड़ अंदाज में बनाए। इतने रन बनाने के लिए अक्षर ने 26 गेंदों का सामना करते हुए तीन चौके और चार छक्के मारे। बता दें कि भारत और न्यूजीलैंड के बीच आज दूसरे टेस्ट मैच का तीसरा दिन रहा और ऐसे में स्पाइडर कैमरे की वजह से मैच को सत्र के पहले ही खत्म करना पड़ा। बता दें कि स्पाइडर कैम मैदान के चारों तरफ घूमकर क्रिकेट की फोटोज लेता है और साथ ही साथ चल रहे खेल का वीडियो भी बनाता है, लेकिन ऐसे में स्पाइडर कैम में खराबी आने की वजह से वो अचानक से नीचे आ पड़ा, जिस वजह से खेल बाधित हो गया और अचानक से इस खेल को रोकना पड़ा और चाय काल की घोषणा की गई। इसके बाद तीसरे सत्र को शुरू किया गया। फिलहाल के लिए क्रिकेट से बस इतना ही। अन्य कई अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहे News4Nation में। नमस्कार।